नमस्ते दोस्तों, आज हम Smita Patil के marriage लाइफ के बारे में जान लेते हैं। एक राजनीति सुखी परिवार में जन्मी Smita Patil सत्तर के दौर की फेमस एक्ट्रेस थी, जिन्होंने श्याम बेनेगल की फिल्म चरणदास चोर में 1975 में अपना एक्टिंग सफ़र शुरू किया था। महिलाओं के अधिकारों और सशक्तिकरण पर बात करने वाली Smita Patil अपनी फिल्मों में भी दबे कुचले समाज की महिलाओं के किरदार निभाती थी। उन्हें समाज और फिल्मों को दिए उनके योगदान के लिए 1985 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। वे अपनी फिल्मों की वजह से जितना मशहूर हुई, उतना ही अपनी निजी ज़िंदगी की वजह से चर्चा में रही। शादीशुदा एक्टर rajbabar के साथ उनका अफेयर खूब सुर्खियों में रहा, जिनसे उनकी मुलाकात 1982 की फिल्म भीगी पलकें के सेट पर हुई थी। दोनों के बीच शूटिंग के दौरान दोस्ती हुई और जल्द ही प्यार में बदल गई। प्यार के आगे बेबस दोनों ने अपने निजी हालातों को नहीं देखा और साथ रहने का फैसला कर लिया। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार rajbabar की तब खूब आलोचना हुई जब उन्होंने पत्नी नादिरा को छोड़कर स्मिता के साथ रहने का फैसला किया। स्मिता से भी उनके माता-पिता नाराज़ हो गए थे। लेखिका मैथिली राव ने एक्ट्रेस की बायोग्राफी में इसका जिक्र किया है, जिसमें स्मिता की मां का उल्लेख है, जिनका कहना था कि महिलाओं के लिए हक की बात करने वाली स्मिता आखिर किसी का घर कैसे बिगाड़ सकती है। स्मिता ने आखिर में भी सभी के खिलाफ जाकर rajbabar से शादी कर ली, पर कुछ वक्त बाद उनके बीच मनमुटाव रहने लगा। स्मिता तमाम मतभेदों के बीच rajbabar के बेटे की मां बनी, पर प्रसव के दौरान एक्ट्रेस ने काफ़ी मुश्किलें झेली थी। बेटे प्रतीक को जन्म दिए सिर्फ पंद्रह दिन बीते थे और एक्ट्रेस इकतीस साल की उम्र में चल बसी। हालांकि कुछ समय बाद स्मिता और rajbabar के रिश्तों में दूरी आ गई थी। स्मिता अपने आखिरी समय में खुद को अकेला महसूस करती थी, यहाँ तक कि उन्होंने rajbabar से अपने रिश्ते को तोड़ने का भी मन बना लिया था। बेटे प्रतीक के जन्म के बाद कुछ दिनों में 13 दिसंबर 1986 को स्मिता का निधन हो गया। स्मिता की मौत से rajbabar को गहरा सदमा लगा। एक्ट्रेस की मां को भी काफ़ी दुख था। बेटी के आखिरी वक्त में उनके बीच अच्छा रिश्ता नहीं था। कहते हैं कि स्मिता की ख्वाहिश थी कि उन्हें मरने के बाद सुहागन की तरह सजाकर विदाई की जाए। एक्ट्रेस ने अपने मेकअप आर्टिस्ट दीपक सावंत से इस ख्वाहिश का जिक्र किया था। उन्होंने मेकअप में से कहा भी था, मैं अगर मर जाऊँ तो मुझे सुहागन की तरह सजाना। एक्ट्रेस के निधन के बाद दीपक सावंत ने रुआते हुए कहा था, मैं क्या जानता था कि कुछ ऐसा भी करना होगा जो पहले कभी किसी मेकअप आर्टिस्ट ने न किया हो। एक्ट्रेस को लोग artha, mandi, आज की आवाज़ और चक्र जैसी फिल्मों के शानदार काम के लिए याद करते हैं।
स्मिता के निधन ने राज को तोड़ दिया था। बाद में कुछ समय बाद वो अपनी पहली पत्नी नादिरा के पास वापस चले गए। कहते हैं कि स्मिता हमेशा चाहती थी कि मरने के बाद उन्हें दुल्हन की तरह सजा जाए। Smita Patil ने इंडस्ट्री में महज दस साल ही गुजारे, लेकिन अपनी प्रतिभा से वो हर किसी के दिल में बस गई। एक इंटरव्यू में rajbabar ने Smita Patil से अपनी पहली मुलाकात के बारे में बताया था। उन्होंने बताया, हम दोनों की मुलाकात 1982 फिल्म भीगी पलकें के सेट पर हुई। फिल्म का सेट ओडिशा के राउरकेला का था। हमारी पहली मुलाकात मस्ती मजाक और नोकझोंक वाली थी, लेकिन मुझे एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा प्रभावित की थी, स्मिता के अल्फाज। मुझे उससे बात करना इतना अच्छा लगा कि मैं पहली मुलाकात में ही दिल दे बैठा था। स्मिता असल ज़िंदगी में बिंदास अभिनेत्री थी। यहाँ तक कि जब उन्हें दूरदर्शन में न्यूज़ पढ़ने के लिए जाना जाता था तो वह जीन्स में जाती थी और ऊपर से साड़ी लपेट लेती थी। सांवले चेहरे पर उनकी मुस्कुराहट ऐसी थी जैसे गहरे नीले बादलों में कोई चांद निकल आया हो। Smita Patil को भावपूर्ण श्रद्धांजलि।